गुरु प्यारी संगत जी, राधा स्वामी जी। संगत जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस दिवाली के मौके पर बाबा जी को अयोध्या में राम मंदिर में विशेष रूप में आमंत्रित किया। ये खबर फैलते ही लाखों भक्तों और श्रद्धालुओं में उत्साह की लहर दौड़ गई। सभी को उम्मीद थी कि ये दिवाली खास होगी, क्योंकि राम मंदिर में इस बार आध्यात्मिकता और भक्ति का संगम होने वाला था। आज दिवाली के दिन सुबह से ही अयोध्या का माहौल भक्तमय था। लोग गंगा स्नान कर फूलों से सजी गलियों से होकर राम मंदिर पहुंच रहे थे। प्रधानमंत्री मोदी खुद बाबा जी का स्वागत करने के लिए मंदिर के मुख्य द्वार पर खड़े थे। जैसे ही बाबा जी का आगमन हुआ, दोनों ने एक दूसरे का हार्दिक स्वागत किया और साथ मिलकर रामलला के दर्शन किए। बाबा जी ने प्रधानमंत्री मोदी से चर्चा के दौरान कहा, भगवान राम ने हमें सिखाया है कि धर्म और मानवता का रास्ता सबसे कठिन होता है, लेकिन वही सबसे उत्तम भी है। हमारे जीवन में अगर सच्चाई और प्रेम का प्रकाश हो तो हम हर अंधकार को दूर कर सकते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने बाबा जी की बातों का समर्थन करते हुए कहा, आज के समय में हमें राम जी के आदर्शों को अपनाना बहुत ज़रूरी है। जब तक हम एकता और प्रेम से नहीं चलेंगे, तब तक समाज में शांति और समृद्धि नहीं आ सकती। बाबा जी ने कहा, राम जी की पूजा तभी पूर्ण होती है जब हम उनके आदर्शों को अपने जीवन में उतारते हैं। हमें हर परिस्थिति में सत्य का साथ देना चाहिए, चाहे रास्ता कितना भी कठिन क्यों ना हो। फिर बाबा जी ने आगे कहा कि हमें जाति, धर्म और संप्रदाय से ऊपर उठकर समाज में प्रेम और भाईचारे का संदेश फैलाना चाहिए। बाबा जी की इस प्रेरणादायक बातों को सुनकर वहां मौजूद हर व्यक्ति की आंखें नम हो गईं और उनके दिलों में एक नई आशा का दीपक जल उठा। फिर बाबा जी कुछ समय राम मंदिर में बिताने के बाद बाबा जी डेरे के लिए निकल पड़े थे। संगत जी, आज के लिए इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया जानने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें जी, और ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें जी। राधा स्वामी जी।